प्रेंड्स आप इस चैनल में एक पार फिर से स्वागत हैं जिसका नाम है हेल्थ मेर्डीजी। फ्रेंड्स क्या आप इनमें से किसी भी लक्षन से पूरी धे हैं जैसे कि पैरों में या काफ में या थाइस में निली निली नसों का दिखाई देना, एंकल या टकने के चारो तरफ हलकी हलकी सूजन का बने रहना, पैरों में सूजन का आना जो की सुबह की समय में कम रहती है और शाम तक बढ़ जाती है, इसके अलवा पैरों में खुजली का होना जो की सोते समय ज़्यादा मैसूस होती है, हमेशा पैरों में दर्द का बने रहना और शरीर का हमेशा ठके हुए रहना So friends, अगर आप इन में से किसी भी लक्षन से या सिम्टम्स अपनी बाडी में नोटिस करते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें Friends, आज हम बात कर रहे हैं वेरिकोज वेंस के बारे में जो कि हमारे पैरों या काफ या थाइस में नीली नसों के गुच्छे के रूप में दिखाई देती हैं और अक्सर लोग इसे काफी लाइटली ले लेते हैं Friends, आज हम ये जानते हैं कि वेरिकोज वेंस क्या होती हैं और ये क्यों होती हैं Friends, हमारा हार्ट ब्लड को पूरी बाड़ी में पंप करने का काम करता है परन्तु जब ब्लड पैरों से वापिस हार्ट की तरफ आता है तो ये एक एंटी ग्रेविटी मोशन होता है ग्रेविटी के अगेंस्ट ब्लड को उपर आना पड़ता है और ब्लड को हार्ट के तरफ पंप करने में हमारी जो काफ की मसल्स होते हैं वो हेल्प करते हैं और पैरों की वेंस में one-sided valves लगे हुए होते हैं जो की जब ब्लड ऊपर आता है तो उसको वापस नीचे गिरने से रोगते हैं परन्तु जब calf muscles weak हो जाते हैं तो इन veins में ये लगे हुए one-sided walls धीरे-धीरे leak होने लगते हैं और blood वापस पैरों में नीचे की तरफ आने लगता है और इकठा होने लगता है और जब पैरों की नसों में इस blood का pressure काफी बढ़ जाता है तो ये pressure की वज़े से इस प्रतो इस pressure की वज़े से ये नीली नीली नसों के रूप में दिखाई देने लगती हैं और इन्हें ही हम varicose veins कहते हैं friends कुछ veins उपर की सतय पर होती है और कुछ muscles के बीच में deeper level पर होती है अगर ये समस्या काफी बढ़ जाती है तो veins में होने वाली इस blockage का पता लगाने के लिए color doppler ultrasound नाम के test की मदद ली जाती है या कभी-कभी MRI की भी जरुद पढ़ती है और इन test के करने से इन test से ये पता लगता है कि कहां पर कितनी blockage है यानि कि blockage कितनी है और उस blockage का percentage क्या है friends varicose veins कोई immediate medical emergency तो नहीं पैदा करती है परन्तु अगर ये जादा बढ़ जाती है तो उस body part के काला पढ़ने के chances काफी जादा हो जाते है साथ ही साथ अगर ये blood clots उस जगह से release होकर brain तक पहुंच जाए तो अचानक से बेहोशी आ सकती है या brain को blood की supply भी रुख सकती है और काफी सारी medical emergencies पैदा हो सकती है friends अब हम ये जानते हैं कि varicose veins के treatment के लिए क्या treatment options available है तो friends इसमें सबसे पहला और सबसे important part of treatment है regular exercise जिसमें कि हम light to medium exercises को शामिल करते हैं जैसे कि walk या cycling इसके साथ ही साथ पैरों में blood flow को maintain करने के लिए और इन daily veins को support करने के लिए compression socks या compression stockings जो की expression तरह के जुराब होते हैं इनको भी पहनना काफी helpful होता है treatment के दूसरे part के रूप में हम diet management को add करते हैं और high fat food और junk food को avoid करके fresh fruits and juices जिसमें की vitamin B group ज़्यादा पाया जाता है उसे शामिल किया जाता है साथ ही साथ fresh vegetables और high fiber diet के द्वारा हम body के water management को भी ठीक करते हैं और body से excess water को release करवाते हैं treatment के तीसरे part के रूप में medicines या supplement के रूप में vitamin B complex group को add किया जाता है क्योंकि vitamin B complex जो group है जिसमें की B1, B2, B3, B6, B12 यह सारे vitamins इसमें शामिल होते हैं यह B complex group हमारी veins की strengthening में काफी help करते हैं और इन नसों को वापस से strengthen करते हैं फिर भी इसके अलावा भी अगर यह समस्या काफी जादा बढ़ जाती है तो आज कर एक specialized laser treatment होता है जिसके द्वारा इन डिली नसों को laser treatment से फिर से tight कर दिया जाता है और अगर फिर भी समस्या बढ़ी भी रहती है तो surgery करके यह operation के द्वारा इन नसों के गुच्छों को निकाल दिया जाता है तो friends इस वीडियो में दी गई चोटी चोटी परंतु बहुत important जानकारी को adopt करके हम varicose veins की problem से बहुत ही जल्दी और effectively चुटकारा पा सकते हैं और साथ ही साथ अगले वीडियो में मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसी specific exercises लेके आऊंगा जिसकी help से हम लोग varicose veins की समस्या से बहुत जल्दी और बहुत effectively चुटकारा पा सकते हैं और उन इलिनसों को strengthen कर सकते हैं तो friends मैं उमीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो में दीगी जानकारी आपको पसंद आएगी और इससे आपको लाब होगा साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगता है तो इससे जरूर लाइक करें अपने friends के साथ भी इस जानकारी को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल बटन को जरूर प्रेस करें इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद